सत्ताई भाजपा ने लखनऊ खंड शिक्षक एमएलसी चुनाव में वित्तविहीन शिक्षक महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष निवर्तमान एमएलसी उमेश द्विवेदी को चुनावी समर में उतारा है। पिछली दफा वो बतौर निर्दल एमएलसी बने थे। पार्टी उम्मीदवार को विजयी बनाने को पार्टी ने उन्नाव के सफीपुर से विधायक बम्मा लाल दिवाकर को चुनाव का प्रभारी बनाया है। पार्टी के सिर पर जीत सहरा बंधाने को बतौर प्रभारी दिवाकर ने सीतापुर में डेरा डाल लिया है। eye india के editor in chief Pankaj Singh Gaur ने पूर्व एमएलसी राकेश सिंह के आवास पर चुनाव प्रभारी बम्मा लाल दिवाकर से खास बातचीत की। जानिए क्या कहते हैं चुनावी प्रभारी।
बिहार और उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में फतेह करने के बाद अब भाजपा का पूरा फोकस उच्च सदन को मजबूत करने का है और यही कारण है कि भाजपा ने पूरी ताकत लगा दी है, चाहे शिक्षक एमएलसी चुनाव हो या स्नातक एमएलसी चुनाव। भाजपा की उच्च सदन में गणित अभी उतनी मजबूत नहीं है, लेकिन इस बार वह कोई मौका छोड़ना नहीं चाहती है और इसको मजबूती से लड़ने के लिए पूरी एक कार्य योजना बनाकर और अपने नेताओं को जिलों जिलों में भेजकर वो जुट गई है कि कैसे उसके एमएलसी की संख्या बढ़े। इसी कड़ी में शिक्षक एमएलसी के लिए जो यहाँ के प्रभारी बनाए गए हैं और प्रवास कर रहे हैं सीतापुर में, बम्बालाल दिवाकर उन्नाव से विधायक हैं और वो सीतापुर पहुँचे हैं। इस वक्त पूर्व एमएलसी राकेश सिंह के आवास पर मौजूद हैं और हमारे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं। उन्हीं से जानते हैं कि उनकी का, क्या कार्य योजना है और उनके कौन-कौन से प्रत्याशी हैं और कैसे वो जिताने के लिए जुटे हुए हैं। तो पहले तो आपको बातचीत के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। हम एक चीज़ जानना चाहेंगे कि कैसे इस सीट को इस बार आप अपने पाले में करने के लिए क्या-क्या कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आपने देखा, पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी की लहर, जिसमें देश का नेतृत्व कर रहे हम सबके यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी और उत्तर प्रदेश में सूबे के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने उपचुनाव भी जीते हैं। सात में से छः सीटें हम लोगों ने जीती, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये हो रहे स्नातक और शिक्षक एमएलसी के चुनाव, जो ग्यारह चुनाव उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं, इनको भी जीतने का काम करेगी। जैसा कि आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जनता ने सात से छः सीटें जिताई थीं और मैं बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूं कि ग्यारह की ग्यारह सीटें भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है और जीत रही है।
तो शिक्षक एमएलसी चुनाव को लेकर यहाँ पर आ, क्या कार्य योजना है, कौन-कौन से बड़े नेता भविष्य में आने वाले हैं और आपने यहाँ डेरा डाल दिया है, क्या कार्य योजना हम जानना चाहेंगे आप?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की भारतीय जनता पार्टी एक कार्यकर्ता बेस्ड पार्टी है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। इस चुनाव के लिए हम लोग पंद्रह महीनों से, विगत पिछले पंद्रह महीनों में हम लोगों ने नीचे से काम किया है, वोटों को बनाने का काम। जैसा कि मैं आपको बता दूं, जानकारी दे दूं कि पिछली बार इसी शिक्षक सीट पे मात्र अट्ठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार वोट बन पाए थे, लेकिन आज साढ़े बत्तीस हज़ार वोट बना है। और इसमें मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने चौबीस हज़ार वोट भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा बनाए गए हैं। और जहां भी ऐसे ही स्नातक की बात करें तो कम से कम 30 से 40 परसेंट मत ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा बनाया गया है, क्योंकि कार्य, हमारे पास कार्यकर्ता की कमी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में एक एक कार्यकर्ता दोनों चुनावों में पूरी तरह लगा हुआ है। और ये जो चुनाव चल रहे हैं इसमें हमारे 22 तारीख को हमारे उत्तर प्रदेश के एसएससी प्रदेश अध्यक्ष जी आदरणीय स्वतंत्र देव जी आ रहे हैं, हम सबका मार्गदर्शन करेंगे और साथ ही बड़े-बड़े लोग भी यहाँ पर पहुँचेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जब चुनाव लड़ती है तो एक एक कार्यकर्ता चुनाव लड़ता है और नेताओं के साथ साथ जब कार्यकर्ता चुनाव कहीं लड़ता है तब कोई कमी नहीं बचती। और एक एक सीट पर, एक एक बूथ पर और एक एक मतदाता तक पहुँचने की हमारी पूरी योजना है। हम एक एक मतदाता से संपर्क करेंगे और एक बार नहीं, तीन तीन बार हम संपर्क करने वाले हैं, क्योंकि हम मतदाता से मिलेंगे, मतदाता से संपर्क बढ़ाएंगे, तभी हम हमारे पक्ष में, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मत पूर्ण रूप से पड़ पाएगा।
तो जैसा कि बता रहे हैं, जो मतदाताओं की संख्या बढ़ी है <clears throat> वो भाजपा की एक बड़ी जीत का आधार बनेगी, ये कहना है बम्बालाल दिवाकर जी का। एक सवाल मेरा ये भी है कि एक जीत तो आपने पहले ही सुनिश्चित कर ली जब जो मौजूदा एमएलसी उनको अपने पार्टी में बुला करके।
देखिए, उमेश द्विवेदी जी की बात अगर आप कर रहे हैं तो वो एक अच्छे कार्यकर्ता थे, संघ परिवार से पहले से जुड़े हुए थे वो, क्योंकि पीछे के चुनाव हमारी भारतीय जनता पार्टी ने नहीं लड़ाए थे, न स्नातक का न ही शिक्षक का। लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी सभी चुनाव को लड़ाने का जो उनका संकल्प है उसमें उमेश जी हमारे अच्छे कार्यकर्ता थे और वो पूर्व से ही, जैसा कि मैंने बताया, संघ परिवार से जुड़े हुए थे और वो एक सरस्वती विद्या मंदिर के प्राचार्य भी रहे, तो उनको पार्टी ने टिकट दिया है। और मैं बड़े दावे के साथ कह सकता हूं क्योंकि वो वित्त विहीन शिक्षक के प्रदेश अध्यक्ष हैं। वो एक ऐसा संघ चला रहे हैं जहां की मैं वोटों की अगर बात करूं, जो बत्तीस हज़ार पाँच सौ वोट बना है उसमें से मात्र पाँच हज़ार वोट ही वित्त पोषित विद्यालयों के अध्यापक का है, बाकी के सत्ताईस हज़ार वोट वित्त विहीन मतदाताओं का है जो शिक्षक हैं। तो वित्त विहीन शिक्षकों के प्रदेश अध्यक्ष चुनाव लड़ रहे हैं और उनके नेतृत्व में जो उनकी एक संगठन की टीम है उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी की टीम जब जुड़ जाती है तो कोई संशय का विषय नहीं बनता है। और मैं ऐसा कह सकता हूं कि अगर बीस हज़ार वोट पड़ेगा तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आधे में अधगर और बाकी में सबगर होने वाला है।
आधे में अधगर, बाकी में सब घर होने वाला है, ये दावा है आपका, ये मतदाता तय करेगा। फिलहाल एमएलसी का चुनाव कैसा होता है ये बखूबी जानते हैं पूर्व एमएलसी राकेश सिंह जी, वो हमारे साथ मौजूद हैं। चूंकि वो भी दिन रात एक किए हुए हैं जनपद में, कैसे वो अपने प्रत्याशियों की फतेह सुनिश्चित कर रहे हैं उन्हीं से जानते हैं। कैसा चुनाव चल रहा है?
धन्यवाद पंकज सिंह जी गौर। जैसा कि हमारे प्रभारी महोदय ने आपके आपको विधिवत रूप से सारी बात बताने का काम किया है। उमेश द्विवेदी जी हाउस में हम लोग साथ में रहे हैं। शिक्षकों की किस तरह से बात उन्होंने हाउस में उठाने का काम किया है, किस तरह से शिक्षकों की लड़ाई लड़ने का काम किया है, चाहे वो हाउस में धरना देने की बात हो, चाहे वो सड़क पे धरना देने की बात हो, हर तरह से उन्होंने शिक्षकों का काम, शिक्षकों की बात और शिक्षकों की समस्याओं को हाउस में उठाने का काम किया है। आज हम लोगों को पूरे जनपद में, चाहे हमारे वकीलों के बीच में जाने का हो, चाहे वो हमारे एजुकेट नौजवानों के बीच में जाने का बात हो, चाहे वो बिस्वा विधानसभा हो या जो भी हमारी नौ विधानसभा में है, नौ विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हम लोगों को जो भी ऊपर से निर्देश मिला है, हम लोग दिन रात एक करके पार्टी को भारी बहुमत से जिताने का काम करेंगे। और नौजवानों में और युवाओं में और भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता में यह जोश है, उन्होंने मन बना लिया है कि एक तारीख को सुबह सात बजे से लेकर के पाँच बजे तक जो भी मतदान केंद्रों पे जहाँ जहाँ हम लोगों का ड्यूटी लगाई जाएगी, हम लोग लोगों ने जो कार्यकर्ताओं के साथ में मिल करके बैठकें की हैं और जो हमारे वोटर बने हुए हैं, एक एक वोटर को भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल करके भारी बहुमत से चुनाव चुनाव जिताने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि भाजपा ने कितनी गंभीरता से इस चुनाव को लिया है, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह खुद जनपद पहुंच रहे हैं, ये प्रभारी जी का कहना है। तो इस तरीके से भाजपा पहले से ही मान बैठी है कि ये चुनाव उनके हाथ का है, जैसा उन्होंने मतदाताओं की संख्या बढ़ाकर ये साबित कर दिया है। फिलहाल ये तो समय बताएगा। सीतापुर से eye india के लिए समीर के साथ पंकज सिंह गौर।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.